नमस्कार, C M N देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ कनिका। जब बात आ जाए हमारे देश की शान की, तो क्या वृद्ध और क्या युवा, बच्चे भी देश को अपना योगदान देने में पीछे नहीं हटते हैं। वे अपनी सारी खुशियां देश के हित के लिए न्यौछावर करने के लिए तत्पर रहते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश के धार की, जहां जिले के एक निजी स्कूल के छात्रों की, जिन्होंने अपनी गुल्लक शहीदों के नाम करके एक मिसाल पेश की है। नन्हे नन्हे बच्चों ने अपने गांव में जाकर समाज को परोपकार और अपने कर्तव्यों के प्रति जागरूक करते हुए एक लाख पचहत्तर हजार रुपए की सहायता राशि एकत्रित की। साथ ही विद्यालय के शिक्षकों ने एक दिन का वेतन शहीदों के नाम पर तैंतालीस हजार रुपए की राशि एकत्रित की है और कुल दो लाख चवालीस हजार रुपए की राशि के चेक कलेक्टर दीपक सिंह को सौंपा है। सभी बच्चे अपने अपने गुल्लक लेकर स्कूल संचालक सोमेंद्र सिंह के साथ जिला पंचायत पहुंचे।
जम्मू कश्मीर में जो घटना हुई जिसमें एक हमले में हमारे बहुत सारे सैनिक शहीद हुए, उनके परिवारों को सहायता करने के लिए धार जिले के सभी अधिकारियों कर्मचारियों ने भी अपना एक दिन वेतन देने के लिए कहा है और उसकी राशि हम संग्रहण करके भेज रहे हैं। आज बदनावर क्षेत्र के एक स्कूल के बच्चे मुझे आकर मिले, वो अपनी गुल्लक में इकट्ठे किए गए पैसे और स्कूल के सारे स्टाफ के लोगों ने अपने एक दिन की सैलरी उसमें दी है और वो चेक हमें सौंपा है, जिसे पुलवामा शहीद परिवारों के सहायतार्थ निर्धारित अकाउंट में वो राशि जमा की जाएगी। और इन बच्चों ने एक बहुत ही सराहनीय उदाहरण प्रस्तुत किया है पूरे समाज के सामने, पूरे देश के सामने, कि जो हमारे सैनिक देश की रक्षा के लिए अपनी जान की कुर्बानी देते हैं, उनके परिवारों के बारे में सोचने की संवेदनशीलता हमारे बच्चों में भी है। तो ये बहुत ही सराहनीय कदम है और उनके द्वारा जो एकत्रित की गई राशि है वो हम शासन को भेजेंगे और मुझे पूरा विश्वास है कि इससे प्रेरणा लेके दूसरे लोग भी प्रोत्साहित होंगे सहायता करने के लिए।
यूपी के मुरादाबाद की बात करते हैं, जहां पिकअप और बाइक की जोरदार टक्कर हो गई। इस हादसे में एक की मौत जबकि एक गंभीर रूप से घायल हो गया। आनन फानन में मौजूद लोगों ने पुलिस को सूचना दी। पुलिस मौके वारदात पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया। वहीं इस हादसे के बाद पीड़ित परिवार का रो रो कर बुरा हाल है। कौशाम्बी जिले के कोशापुर गांव के पास नेशनल हाईवे दो पर बच्चों से भरी स्कूली बस ट्रक को बचाने के चक्कर में अनियंत्रित होकर पेड़ से जा टकराई, जिसमें तीन स्कूली बच्चों सहित ड्राइवर और खलासी मामूली रूप से घायल हो गए। कोखराज पुलिस ने आसपास के लोगों की मदद से सभी घायलों को नजदीकी अस्पताल में भर्ती कराया, जहां बच्चों का इलाज चल रहा है।
फुलपति इंटर कॉलेज की बमरौली से रेगुलर चलती है। रोड पे जैसे आई तो उसको ट्रक को बचाने के चक्कर में पेड़ से टक्कर हो गई।
कितने बच्चे हैं?
तीन चार बच्चों को मामूली चोट है।
आपका नाम?
नरेंद्र।
कौशाम्बी जिला का नसीरपुर गांव में एक कच्चा मकान धीरे धीरे उस समय गिरने लगा जब घर के सदस्य खाना बनाने की तैयारी कर रहे थे। मकान को गिरता देख सदस्यों ने भागकर अपनी जान बचानी चाही, तभी आगे का जर्जर भाग गिर जाने के कारण चार लोग मकान में ही फंस गए। मकान के अंदर फंसे लोगों की चीख पुकार सुनकर पड़ोसी भागकर मौके पर पहुंचे। इसकी सूचना सैनी पुलिस को दी गई। सैनी पुलिस ने ग्रामीणों की मदद से मकान में फंसे चारों लोगों को सकुशल बाहर निकाल लिया। घर के सभी सदस्यों के बाहर आने के बाद जर्जर कच्चा मकान भरभरा कर गिर गया। मलबे के नीचे दबने से घर का सारा सामान बर्बाद हो गया है।
बनाने की तैयारी में थे, अचानक खाना वाना बनाने के लिए अचानक घर गिरने लगा है।
हाँ भाई।
हम लोग देखे, फिर अपना सामान वामान हटाने के एक घंटों फंसे थे अंदर ही। चार लोग अंदर थे, माँ बहन हम लोग तब सभी थे।
मतलब आप लोग बाहर क्यों नहीं निकल पाए?
बाहर निकलने कहीं से रास्ता ही नहीं था। फिर पुलिस साहब लोग आए सब, तभी निकलने की दीवार तोड़ के पीछे से तब निकल के आए।
अब आप
एक घंटे बाद तक फंसे थे।
अब आपके सामने समस्या
अब कहाँ हमारे अब तो कहाँ रहेंगे, अब बाहर ही रहेंगे और कहाँ रहेंगे। अभी कोई समस्या ही नहीं है रहने के लिए, कोई जगह नहीं है।
क्या नाम है तुम्हारा?
नाम क्या तुम्हारा?
नाम हमारा हरिओम कुशवाहा है।
बच्चे लोगों का कहते हैं खाना बनाने की तैयारी कर रहे हैं और तैयारी के बाद का कहते घर गिरे लगा तो बच्चे लोग निकालने लगे, निकालते निकालते घर गिर गए तो बच्चे लोग हमारे चार लोग।
आपको कॉलोनी नहीं मिली क्या? कच्चा घर है आपका?
नहीं, हमको कॉलोनी नहीं मिली।
किसी से कहा था आपने?
हाँ, सबसे कहा है, मतलब कोई नहीं सुनाई किया।
आपका नाम क्या दादी?
हाँ, और फिर उसके बाद जो है अब बच्चा चार फंसे रहे हैं, जब सर आए हैं तो निकालने दूसरे के मकान का इसे।
आपका नाम क्या है?
हाँ?
नाम आपका?
हमारा निर्मला देवी।
एक तरफ जहां सरकारें शिक्षा के स्तर को ऊंचा उठाने के बड़े बड़े दावे करती है, लेकिन ये दावे कितने सच है ये हम आपको दिखाते हैं। मामला पंजाब के मोगा का है, जहां पर अकालसर रोड पर बना सरकारी प्राइमरी दिनों दिन सरकारी दावों की पोल चीख चीख कर खोल रहा है। आपको बता दें कि स्कूल में पिछले दिनों से बिजली ही नहीं है, क्योंकि बिजली बिल बकाया होने की वजह से बिजली को काट दिया गया।
क्या नाम है आपका?
मंजू।
मंजू जी, आपके स्कूल की बिजली कटी है काफ़ी दिन से, तो बच्चों को पढ़ाने में किस तरह की समस्या आ रही है?
ਐਕਚੁਅਲੀ ਸਾਡੇ ਰੂਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਸ਼ਨੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਹੀ ਰਹੇ ਹੋ ਕਾਫੀ ਘੱਟ ਹੈ ਤੇ ਦਿੱਕਤ ਬੜੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਲਿਖਵਾਉਣ ਵਿੱਚ। ਸਭ ਤੋਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਫੈਕਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਲਾਈਟ ਨਾ ਹੋਣ ਕਰਕੇ।
तो और क्या क्या मुश्किलें हैं
ਪਾਣੀ ਦੀ ਮੇਜਰ ਸਮੱਸਿਆ ਪਾਣੀ ਦੀ ਹੈ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੀਣ ਵਾਸਤੇ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਗਾ। ਸੈਕਿੰਡਲੀ ਫਿਰ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਰਸਰੀ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਕੇ ਲਗਭਗ ਤਿੰਨ ਸੌ ਬੱਚੇ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਕੂਲ 'ਚ। ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਜਦੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੰਦੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਅਤੇ ਸਮੈਲ ਇੰਨੀ ਕੁ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਈ ਅਸੀਂ ਐਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਵੀ ਕਮਰੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਬੱਚੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ਹਿਰੀ ਸਕੂਲ ਹੈ, ਜਗ੍ਹਾ ਘੱਟ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਿਠਾ ਸਕਦੇ। ਬਾਰਿਸ਼ ਦੇ ਮੌਸਮ 'ਚ ਵੀ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਤਾਂ ਧੁੱਪ ਨਿਕਲੀ ਹੈ, ਜੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਬਾਹਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੈਠ ਸਕਦੇ ਅਤੇ ਅੰਦਰ ਹੋਰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਨੇਰਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਫਿਰ ਮਤਲਬ ਇਹੀ ਹੈ ਵੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਫੈਕਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ। ਰਿਟਨ ਵਰਕ ਘੱਟ ਹੁੰਦਾ, ਫਿਰ ਔਰਲ ਵਰਕ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ।
तो बच्चों पे स्ट्रेस भी पड़ता है देखने में?
पड़ता है, बिल्कुल पड़ता है, स्ट्रेस तो पड़ता है। एक्चुअली जैसे मेरे खुद के स्पेक्स लगी हुई है तो मुझे भी पढ़ाने में दिक्कत आती है, क्योंकि लाइट की वजह से, तो लाइट कम है तो पॉसिबल ही नहीं, आप खुद ही देख सकते हो।
तो क्या कारण क्या है कि कनेक्शन क्यों काटा गया?
एक्चुअली हमारे पास कोई है ही नहीं, ऑप्शन ही नहीं है पैसे पे करने के लिए। बिजली का बिल लगभग फोर्टी थाउजेंड है जो पेंडिंग पड़ा हुआ है, तो हमारे पास कोई फंड नहीं, कोई कुछ नहीं, प्राइमरी स्कूल है, पैसे नहीं है तो हम पे नहीं कर पाते।
तो सरकार की तरफ से कोई सुविधा नहीं है?
नहीं, सरकार की तरफ से आ, मतलब हर महीने नहीं आती है, कभी कभी आती है। जैसे तीन चार महीने पहले आए थे लगभग दस हज़ार रुपये, हमने वो पे कर दिए थे, उन्होंने कनेक्शन दोबारा चालू कर दिया था। लेकिन अब हमारे पास पैसे नहीं है, सरकार भी कोई हेल्प नहीं कर रही है, इसलिए बिल फिर आ, मीटर काट दिया फिर उन्होंने।
कितने दिन हो गए वो मीटर काटे हुए?
दस दिन तो हो गए।
साफ पानी पीने के लिए मिलता बच्चों को?
वैसे तो आर ओ लगा है, लेकिन अब पानी लाइट नहीं है तो फिर आर ओ भी नहीं चलता।
टंकी वाला पानी पीते हैं?
टंकी वाला पीते हैं।
तो टंकी भरती है?
टंकी ऐसे है ना, हम स्टाफ कलेक्शन करके, हमारे स्कूल में किसी दानी सज्जन ने जनरेटर दान किया है, तो हम सारा स्टाफ कलेक्शन करके डीजल डलवा लेते हैं, टंकी भर लेते हैं बच्चों के लिए। वैसे तो फिर पानी की बड़ी ज़्यादा मुश्किल आती है, दस दिन से अगर वॉशरूम साफ़ ना हो, पीने के लिए पानी ना हो, तो आप भी समझ सकते हो कितनी मुश्किल आती है, इतने बच्चों को संभालना मुश्किल हो जाता है। तो फिर टंकी वाला पानी पीते हैं बच्चे।
बच्चे क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रमनीत कौर है।
कौन सी क्लास में पढ़ते हो?
फिफ्थ।
आपके स्कूल में लाइट नहीं है, कोई परेशानी होती है?
हाँ, हमको पढ़ने में भी बहुत परेशानी होती है और अक्खर नहीं दिखता। जब हम वॉशरूम में जाते हैं तो डर लगता है, वहाँ अंधेरा बहुत होता है।
साफ सफाई होती है वॉशरूम में?
नहीं, पानी पानी तो टैंकी वाला होता है तो बच्चों के लिए पीने वाला होता है, और वॉशरूम में तो कैसे डाल सकते हैं पानी।
साफ सफाई नहीं होती? खाना मिलता है मिड डे मील का?
हाँ जी।
बर्तन साफ होते हैं?
हाँ जी।
ਦੱਸ ਦੇ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਕਹੇਂਗੇ।
क्या नाम है जी आपका?
ਮੇਰਾ ਵਿਜੇ ਕੁਮਾਰ।
विजय कुमार जी, जानकारी मिली है कि आपके स्कूल का बिजली का कनेक्शन कट गया प्राइमरी स्कूल का। कब से कटा हुआ है, क्या क्या समस्याएं आ रही हैं?
ਹਾਂਜੀ ਸਰ। ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਸਰ ਹਫ਼ਤਾ ਦਸ ਦਿਨ ਹੋ ਚੱਲੇ ਆ।
ਮੀਟਰ ਕੱਟਿਆ ਗਿਆ ਸਾਡਾ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮੀਟਰ ਕੱਟਿਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਉਦੋਂ ਫਿਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪੈਸੇ ਭੇਜਤੇ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਦਸ ਕੁ ਹਜ਼ਾਰ ਦੇ ਲਾਗੇ ਤਾਗੇ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਤੇ ਸੀ, ਫਿਰ ਚਾਲੂ ਕਰਤਾ ਮੀਟਰ। ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਬਿੱਲ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਕੋਈ ਚਾਲੀ ਕੁ ਹਜ਼ਾਰ ਦੇ ਲਾਗੇ ਤਾਗੇ ਖੜ੍ਹਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਕੱਟ ਗਏ। ਅਸੀਂ ਐਸ ਡੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਵੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਵੀ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਪੈਸੇ ਭੇਜੇਗੀ ਸਾਡੇ, ਉਸੇ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾ ਦਿਆਂਗੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਚਲੋ ਠੀਕ ਆ ਬਸ, ਪਰ ਗੱਲ ਕੋਈ ਬਣੀ ਨਹੀਂ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਵੱਲੋਂ। ਪਾਣੀ ਵੀ ਹੋ ਗਏ ਦਸ ਕੁ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਸਰ।
ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਕੱਟੇ ਨੂੰ?
की समस्या क्या आ रही है?
ਕੀ ਸਮੱਸਿਆ ਕੀ ਹੈ?
ਬ ਬੱਚੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਮੇਨ, ਫਿਰ ਕਮਰਿਆਂ 'ਚ ਹਨੇਰਾ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਲੱਗੇ ਬਹੁਤ ਦਿੱਕਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਮੇਜਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਪਾਣੀ ਦੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਹ ਜੇ ਮਿਡ ਡੇ ਮੀਲ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਰਤਨ ਆ, ਉਹ ਬਰਤਨ ਵੀ ਸਾਫ਼ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਢਾਈ ਤਿੰਨ ਸੌ ਥਾਲ ਆ ਉਹ ਸਾਫ਼ ਕਰਨੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਆ, ਢਾਈ ਤਿੰਨ ਸੌ ਬੱਚੇ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਉਹ ਸਮੈਲ ਮਾਰਦੀ, ਪਰ ਸਾਰਾ ਮਾਹੌਲ ਮਤਲਬ ਬਹਿਣ ਜੋਗਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇੱਦਾਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਹੈਗੇ ਆ ਦੋ ਸੌ ਚਾਲੀ ਦੇ ਕਰੀਬ ਬੱਚੇ ਆ ਜੀ।
ਕਿੰਨੇ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ ਇਸ ਸਕੂਲ 'ਚ?
तो आर ओ चलता है?
ਆਰ ਓ ਚੱਲਦਾ ਹੈ।
बिजली नहीं है फिर आर ओ कैसे चलता है?
ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਆਰ ਓ ਮਤਲਬ ਆਰ ਓ ਲੱਗਿਆ, ਜੇ ਬਿਜਲੀ ਹੋਊਗੀ ਤਾਂ ਆਰ ਓ ਚੱਲੇਗਾ।
फिर पानी कैसे पीते हैं बच्चे?
ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇੱਥੇ ਸਰਕਾਰੀ ਹੈ ਡਿਸਪੋਜ਼ਲ ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਦੀ, ਉੱਥੋਂ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁੱਕ ਆ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਲਟੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਦੋ ਚਾਰ ਭਰਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲਈਦੀਆਂ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਾਣਾ ਬਈ ਪਿਆ ਦਈਦਾ ਪਾਣੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ।
डिपार्टमेंट को सूचना दी इस बारे में कि बिजली का कनेक्शन कटा हुआ है?
ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਵੀ ਸੂਚਨਾ ਦਿੱਤੀ ਜੀ।
क्या कहना क्या उनका?
ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੱਲ ਉੱਤੇ ਕਹਿੰਦਾ।
अभी कोई समस्या का हल नहीं हुआ।
ਨਾ, ਅਜੇ ਤੱਕ ਤਾਂ ਕੋਈ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਸਰ।
तो ये बिजली का बिल कितनी देर से पेंडिंग खड़ा है?
ਕਿੰਨੇ ਇਹ ਪਿਛਲਾ ਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਐਂ ਤੁਰਿਆ ਆ ਰਿਹਾ। ਹਾਂ, ਚਾਰ ਕੁ ਮਹੀਨੇ ਦਾ। ਪਰ ਸਰਕਾਰ ਜਦੋਂ ਭੇਜਦੀ ਹੈ ਪੈਸੇ ਤੇ ਉਦੋਂ ਅਸੀਂ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਹੁਣ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਭੇਜਾਂਗੇ, ਜਦੋਂ ਆ ਜਾਣਗੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾ ਦਿਆਂਗੇ।
तो जनरेटर की सुविधा है यहाँ पे?
ਜਨਰੇਟਰ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾਨੀ ਸੱਜਣ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਜੀ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦਾਨੀ ਸੱਜਣ ਕੋਈ ਆਇਆ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਡੋਨੇਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਨਰੇਟਰ।
चलता है वो, चलाया जाता है?
ਹਾਂ, ਚੱਲਦਾ ਜੀ।
सारा दिन चलता है या कभी कभार चलते हैं?
ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਲਈ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਨਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਜਦੋਂ ਗਰਮੀ ਪੈਂਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਉਦੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਰਾਹਤ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਦਾਨੀ ਸੱਜਣ ਆਏ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਬੱਚੇ ਦੇਖੇ ਸੀ ਛੋਟੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਡੋਨੇਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਜਨਰੇਟਰ।
तो उसमें डीजल का खर्चा कौन करता है अगर जनरेटर चलाना हो तो?
ਉਹ ਉਹ ਅਸੀਂ ਸਟਾਫ ਆਪਸ 'ਚ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਦਸਵੰਧ ਆਪਣਾ ਕੱਢਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਦਾਨ ਫੰਡ ਆ ਸਾਡੇ, ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਉਹ ਕਰਦੇ ਸਾਰਾ ਸਟਾਫ।
खुद शेयर करके बिजली डिपार्टमेंट की तरफ से कोई सुविधा नहीं है?
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਨਾ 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 ਨਾ।
आज राव तुलाराम स्टेडियम रेवाड़ी में मानसिक अक्षम और मूक बधिर बच्चों की जिला स्तरीय खेलकूद ओपन प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसका बतौर मुख्य अतिथि जिला भाजपा अध्यक्ष पंडित योगेंद्र पालीवाल ने शुभारंभ किया। जिलाध्यक्ष पालीवाल ने बताया है कि ये बच्चे भगवान का रूप है, इनके मन की भावना और इनके प्यार करने का तरीका निस्वार्थ है।
कि अगर इनको मोटिवेट ना किया जाए तो ये टॉयलेट भी नहीं जा सकते। और मैं अभी जब देख रहा था, मेरी अपनी सोच है कि देखिए आपने एक बार कहा रन और बच्चे दौड़ लिए, तो देखिए आप जो कह रहे थे कि अगर इनको वो ना, एक छोटी सी बात कहते के साथ ज्ञान को हम नजरअंदाज नहीं कर सकते, बशर्ते इनको मोटिवेशन की जरूरत है, इनको विशेष प्यार की जरूरत है। और हम तो इन बच्चों को दिव्यांग की श्रेणी देते हैं, ये देवता के रूप हैं, दिव्य रूप हैं, और इनके दर्शन मात्र से ही जीवन सफल हो जाता है। तो इनकी सेवा करने से तो कितना लाभ होगा ये हम सब लोग अच्छी तरह जानते हैं। मैं पुनः नवप्रेरणा इस मंच को जो इतने समर्पण भाव से त्याग और अपने अथाह सहयोग से जो इन बच्चों की सेवा कर रही है, मैं इस नवप्रेरणा मंच को अपनी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूं। आज मैं इस मंच से एक चीज और कहना चाह रहा हूं। मलिक साहब, आप कह रहे हैं कि हमारे पास कोई गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेट है कि हमारी जिले की ग्रीवेंस की बैठक होती है और उसमें माननीय चेयरमैन हमारे आते हैं और आजकल चेयरमैन है मिस्टर विपुल गोयल जी। तो मैं आपसे ये प्रार्थना कर रहा हूं कि जिस दिन ये ग्रीवेंस की बैठक हो, आप अपना इसका वो बना के और वो मुझे दें, मैं मैक्सिमम गवर्नमेंट से ग्रांट इसके लिए आपके लिए दिलवाऊंगा। ये मैं आपसे वादा करके जा रहा हूं। इन सभी बच्चों का जो आज पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनके पेरेंट्स का और नवप्रेरणा स्टाफ का मैं पुनः दिल से अपनी।
सिद्धार्थनगर के डुमरियागंज थाने का एस पी डॉक्टर धर्मवीर सिंह ने वार्षिक निरीक्षण किया। इस मौके पर उन्होंने थाने में फैली गंदगी पर फटकार लगाई। साथ ही उन्होंने कहा है कि थाना बहुत पुराना थाना है, जो खामियां थी उसको समाप्त करने के लिए निर्देश दिया गया है। वहीं उन्होंने ये भी कहा कि थाना परिसर में जिन लोगों द्वारा कब्जा किया गया है उसको खाली कराया जाएगा।
थाना डुमरियागंज का जो अठारह सौ तिरासी का बहुत पुराना थाना है, इसका वार्षिक निरीक्षण किया गया। भौतिक संसाधनों का, मानव संसाधनों का निरीक्षण परीक्षण किया गया। आरक्षियों के लिए और एस आई के लिए जो आवास बने हुए हैं या जो निर्माणाधीन हैं उसके बारे में जो कमियां थी ठेकेदार को, इंस्पेक्टर को बताया गया। जो शस्त्रागार था, हवालात, जो बिल्डिंग, जो अभिलेख, इनका निरीक्षण किया गया। जो जो कमियां पाई गई उसको शीघ्र दूर करने के लिए बताया गया। जो लावारिस वाहन पड़े हुए हैं उसकी नीलामी के लिए एवं अन्य जो सामान है उसे पुलिस लाइन में ले जाकर के नीलामी के लिए निर्देश दिए गए हैं। थाने की जो बाउंड्री है टेढ़ी मेढ़ी है, उससे ऐसा प्रतीत होता है कि पड़ोस के लोगों ने कुछ ज़मीन कब्जा की होगी। अब ये बताया गया कि एस डी एम से, नायब तहसीलदार से इसकी नाप जोख करा लें। अगर प्राइवेट लोगों का है तो ठीक है, अगर नहीं है तो उसको फिर से उसको हम देखेंगे।
पाकिस्तान आतंकवाद एक्सपोर्ट करना बंद कर दे, वरना उसे एक एक बूंद पानी के लिए तरसा दिया जाएगा। पाकिस्तान को ललकारते हुए ये बयान केंद्रीय मंत्री NITIN_GADKARI ने जबलपुर में आयोजित कार्यकर्ता सम्मेलन में दिया। पाकिस्तान पर हमला बोलते हुए गडकरी ने एक बार फिर सिंधु जल संधि का जिक्र किया। यूपी में कल दिए गए अपने बयान को दोहराते हुए उन्होंने व्यास, रावी और सतलज के अलावा झेलम, इंडस और चिनाब नदी का पानी भी रोक देने की बात कही है। इसके साथ ही जबलपुर के विकास के लिए केंद्रीय मंत्री ने करीब पांच हजार करोड़ की योजनाओं की सौगात दी है।
भाई बहन है जिसके कारण है। बहन और भाइयों, हम राष्ट्रवाद ये हमारे विचारों का आत्मा है। राष्ट्र सर्वोपरि है। इंटरनल और एक्सटर्नल सिक्योरिटी के बारे में हम कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। पाकिस्तान को तीन बार पता चला कि लड़ाई में हम हिंदुस्तान को नहीं हरा सकते, तो पाकिस्तान ने आतंकवादी और आतंकवादियों को भेजकर एक प्रॉक्सी वॉर शुरू कर दी है। इमरान खान भले ही बोलते हो कि हमारा कोई संबंध नहीं, तो जो लोग आतंकवादी आते हैं जिनको हम पकड़ते वो पाकिस्तान के नागरिक हैं, उनके पास मोबाइल फोन है, पाकिस्तान के सैनिकों ने, मिलिट्री ने दिए हुए औजार है, दारू गोला है, और इतना होने के बाद भी पाकिस्तान झूठ बोलता है। हम पाकिस्तान को कल ही मैंने कहा था, मैं कल उत्तर प्रदेश में था, बुलंदशहर में, और मैं यमुना पर छह प्रोजेक्ट कर रहा हूं। और जब उन्नीस सौ साठ में भारत और पाकिस्तान के बीच में एक अवार्ड हुआ था, अकॉर्ड हुआ था, पाकिस्तान के तरफ से प्रेसिडेंट अयूब खान और भारत के तरफ से पंडित जवाहरलाल नेहरू ने साइन किया था। इंडस ट्रीटी के नाम से वो प्रसिद्ध है। और उस समय जो छह नदियां थी जो भारत और पाकिस्तान के बीच में होती थी, तीन नदियां पाकिस्तान को मिली और तीन भारत को मिली। और हमारे अधिकार का जो पानी था वो भी पाकिस्तान में जा रहा था। तो मैंने हमने निर्णय किया, कैबिनेट में अप्रूवल दिया, हम तीन प्रोजेक्ट बना रहे हैं कि जो अधिकार का पानी है उसको रोक कर वो पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और राजस्थान को देने का काम हम करने जा रहे हैं। पर जो बाकी तीन नदियां जो पाकिस्तान में जाती है, झेलम है, चिनाब है, वो भी हमारे भारत से जाती है। उस अकाउंट में लिखा गया है, जिसके ऊपर अयूब खान और पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने साइन किया है, कि दोनों देश में प्रेम, सौहार्द, सहयोग हो, भाईचारा बढ़े, और दोनों देश में हमारी मैत्री अच्छी बढ़े, रिलेशनशिप अच्छी बढ़े, इस सौहार्द के लिए हम ये अवार्ड, ये अकॉर्ड कर रहे हैं। और ये इंडस ट्रीटी के नाम से प्रसिद्ध है। पर आज हम जब सोचते हैं तो कहां गया सौहार्द, कहां गया मैत्री, कहां गई हमारा कोऑपरेशन, कोऑर्डिनेशन।
आपको बता दें कि जबलपुर पहुंचे केंद्रीय मंत्री NITIN_GADKARI ने प्रदेश के सबसे बड़े फ्लाईओवर का भूमि पूजन किया। गडकरी ने पंद्रह सौ करोड़ की लागत की रिंग रोड समेत जबलपुर से बिलासपुर फोरलेन सड़क की सैद्धांतिक स्वीकृति भी दी है। इस लिहाज से जबलपुर को एक ही दिन में गडकरी ने पांच हजार करोड़ की सौगात दी। भूमि पूजन कार्यक्रम के बाद केंद्रीय मंत्री गडकरी जबलपुर संसदीय क्षेत्र के कार्यकर्ता सम्मेलन में भी पहुंचे। आगामी लोकसभा चुनाव से पहले जबलपुर जिले भर में मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन कर दिया गया है। जबलपुर कलेक्टर छवि भारद्वाज ने इस बात की जानकारी प्रेस वार्ता में दी। कलेक्टर ने बताया कि जिले में बावन हजार मतदाताओं का नाम मतदाता सूची में जोड़ा गया है। वहीं बत्तीस हजार मतदाताओं के नाम मतदाता सूची से काटने की कार्रवाई की गई है। कौशाम्बी जिले में कारोबारियों के बीच चल रहा रास्ते का विवाद आज उस समय खूनी संघर्ष में बदल गया जब माफिया के गुर्गे ने एक युवक को गोली मार दी। इस घटना से नाराज ग्रामीणों ने आरोपी युवक को जमकर पीटा। भीड़ से जान बचाने के लिए गोली मारने का आरोपी अपनी जान बचाने के लिए जब घर में घुस गया तो भीड़ ने घर में पेट्रोल डालकर आग लगा दी, जिसे गोली मारने वाला आरोपी युवक गंभीर रूप से झुलस गया। इस घटना में घायल हुए दोनों युवकों को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं इस घटना में भीड़ ने वहां खड़े एक ट्रैक्टर को भी आग के हवाले कर दिया।
क्या हुआ था? कैसे गोली मारी गई आपको? किस लिए मारी गई?
झल्लर चौबे ने।
किस लिए मारी गई? बात क्या?
बात कुछ नहीं है, कटरी घाट में जो है खनन चल रहे हैं और इससे पहले जो है केसरी नंदन का खनन चल रहा था, जिसमें जो है चलाने वाले समीर सिंह और झल्लर चौबे हैं। हमको बोला गया कि जो है आप दूसरे न खंड की रास्ता ना दीजिए, क्योंकि किसान हैं, हमको एक तरफ से हमने इन लोगों को भी रास्ता दी है और दूसरी तरफ दूसरे ठेकेदार को भी रास्ता दी है। दूसरे को देने के लिए इन्होंने हमारे साथ विरोध किया कि आप उनको क्यों दे रहे हैं। हमने कहा कि हम हमें वहाँ से मुआवजा मिल रहा है, हमें फ़ायदा है, इसलिए हमने दूसरे को भी दे दी। इन्होंने तो ज़बरदस्ती हमारे ज़मीन से भी रास्ता निकलवाई है, अभी तक कोई मुआवजा भी नहीं दिया है। बा ज़बरदस्ती फतेह बहादुर और राजू सिंह बा ज़बरदस्ती हमारे बगीचे से और खेतों से रास्ता निकलवाए हैं, आज तक मुआवजा भी नहीं दिया गया। हालांकि एक दो बार हमने मांगा भी है तब भी जो है इन्हीं इन्होंने कभी देने की चेष्टा नहीं की है। इन्होंने हमको यही कहा कि आपने उसको दूसरी तरफ से रास्ता क्यों दे दिया।
आज क्या बात हुई?
आज कुछ बात नहीं हुई। आज गांव से हम आ रहे थे टावर के पास, ये वहीं पे जो है खड़ा था, खाली नमस्कार इससे बोला गया है तो इसने कहा कि अभी नमस्कार कर रहे हो, उसको रास्ता दे दिए हो मादर चोद, और ऐसे गाली दे के तुरंत जो है तमंचा निकाला है, फायर कर दिया है। पास में खड़े थे, चूंकि तमंचे को हमने पकड़ लिया था तो वो हमारे जाके कंधे में लगी है। उसके बाद में तमंचा भी छीन लिया है हमने, वो तुरंत जो है बारह नंबर राल्टी में जो है घुस गया है अंदर। उनको बोला है कि निकालो राइफल, लेकिन गांव की बात थी, वहाँ पे कोई राइफल कुछ नहीं था, अब वो अंदर घुस गया है।
नाम क्या है?
हमारे मेरा नाम नीरज द्विवेदी।
यूपी के बिजनौर जिले के कोटकादार इलाके में बसपा की विशाल जनसभा का आयोजन किया गया, जिसमें बसपा के जोनल कोऑर्डिनेटर सहित नगीना लोकसभा प्रभारी गिरीश चंद भी मौजूद रहे। फिलहाल इस बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही। देश और दुनिया की तमाम ताज़ा और तरीन खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए सी एम एन। तब तक के लिए नमस्कार।